सॉरी छात्रों, घर में बड़ा हूँ और बच्चे की शादी है बारह दिसंबर, तो फिर भी अपने काम को हम लोग कर ही रहे हैं। तो माँ का फ़ोन आ जाने की वजह से मैं डिस्टर्ब, फ़ोन कट गया। जो चीज़ है रियल है और हम लोग रियल चूँकि क्लास में भी हैं और घर में भी, तो ठीक है। आइए देखते हैं। इनका संयोजन दो प्रकार से होता है। संयोजन मतलब आप श्रेणी क्रम में और समांतर क्रम में प्रतिरोध को जोड़ते हैं, और ये फिजिक्स में आप आराम से सेकंड मतलब विद्युत में ये चीज़ आपको क्लास में पढ़ाई जा रही होगी या पढ़ेंगे। तो उसमें आप दो तरह से जोड़ते हैं रेजिस्टेंस को। तो एक होता है सीरीज क्रम में, बड़े आराम से देखिए ये सीरीज क्रम में आपका मान इस तरह से प्रतीक चिन्ह है, आर है आपका दस ओम दस ओम पचास दस बीस पचास ओम के तीन रेजिस्टेंस अगर सीरीज में जुड़े हैं तो इनका मान R equal to R one plus R two plus R three इस तरह से निकाल के एक तुल्य प्रतिरोध ए और बी के बीच में आर आपका आ, कुल का मान हो गया आपका पचास बीस सत्तर दस अस्सी ओम, अस्सी ओम इसका उत्तर हो गया। तो ऐसे एक नंबर का सवाल आपको पूछ सकता है कि तीन रेजिस्टेंस इस तरह से जुड़े हुए हैं साहब, तो आप इनका आ, मान बता दीजिए। तो ये आपका श्रेणी क्रम में हो गया। ये आप एक साधारण रूप से आप जानते रहें। और मैं थोड़ा सा इसमें आपको <laughs> पेज दब जाने की वजह से ऐसा हो जाता है, तो यहाँ हम आप लोग को फिर थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गए। चलिए डिस्टर्बेंस भी अच्छी बात है, इसी से आदमी सीखता है। ये आपका समांतर क्रम में, देखिए समांतर क्रम में क्या होगा कि जब धारा क्या होगी, इसीलिए घर में हमारे समांतर क्रम में बल्ब भी लगे होते हैं। समांतर क्रम में धारा आएगी ए से तो वो तीन नाली में बढ़ जाएगी, तो तीन नाली में बढ़ जाएगी मतलब तीन जगह बढ़ जाएगी, I one I two I three. तो उसमें कुछ जाएगी, इसमें कुछ जाएगी, इसमें कुछ जाएगी। हो सकता है बराबर साठ वाट के बल्ब लगे हों, हो सकता है साठ सौ डेढ़ सौ ऐसे लगे हुए हों। तो ये समांतर क्रम कहलाएगा, क्योंकि जहाँ धारा बढ़ जाए वह सर्किट समांतर हो जाएगी। तो धारा का बट, इस धारा से ही आप सर्किट को देखिए, जब सीरीज में एक धारा सब में जा रही है तो वो सीरीज है, और पैरेलल में क्या है, धारा बढ़ जा रही है। तो धारा से आपको इसका मान जो होता है ये आपका इसकी सीधा सूत्र अगर आप देखें तो R one upon R equal to one upon R one plus one upon R two, इस तरह से आप इसका मान रख के इसकी तुल्य वैल्यू ए और बी के बीच में ज्ञात कर लेंगे। इस पे सवाल भी आता है और इलेक्ट्रॉनिक्स में भी आता है, फिजिक्स में भी आता है छात्रों। और जैसा कि मैंने आपको कहा कि बहुविकल्पी क्वेश्चन रहेंगे फिजिक्स में भी, जिसमें आपको टिक मारना रहेगा। हो सकता है सत्य सत्य खाली स्थान इस तरह की चीज़ें भी डाल दें, और थर्टी परसेंट तो ज़रूर रहेगा, और सेवेंटी परसेंट दो नंबर के मतलब कुछ ऐसा कि आप दस लाइन लिख लें उसके ऊपर। तो इस तरह के बोर्ड के पेपर डिज़ाइन होंगे।
और देखिए जैसे कि इसमें हम आपको एक उदाहरण के रूप में लेते हैं कि रेजिस्टेंस के कलर कोड के मान होंगे मतलब बयासी किलो, बयासी ओम की रेजिस्टेंस की कलर कोड होंगे। तो बयासी मतलब आठ नंबर पर सलेटी वाला है और दो नंबर पर लाल वाला है और काला काला ज़ीरो है तो बयासी सलेटी लाल काला मतलब ये आपका सलेटी लाल, ये आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से आप निकालेंगे। वोल्टता के ताप पर निर्भर करता है रेजिस्टेंस वीडीआर एक रेजिस्टेंस होता है। प्रतिरोध कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, एक वायर वाउंड, एक कार्बन वाउंड। इस तरह से इस पर टिक लगाने का इस तरह का सवाल आ सकता है, आएगा ही, आएगा, आ नहीं सकता, आएगा। और या इसमें और भी रिक्त स्थान की पूर्ति करने के लिए कि परिवर्तनशील प्रतिरोध का मान पॉजिटिव जा सकता है और निगेटिव भी हो सकता है। परिवर्तनशील प्रतिरोध जो होगा वो प्लस माइनस दोनों हो सकता है। और इसी तरह से आपको दो नंबर के सवाल में भी आप आ जाइए तो दो नंबर के सवाल जैसे आपको ये छोटे सवाल हैं कि एक किलो ओम में कितने ओम होते हैं, एक मेगा ओम में, तो वही दस घाते तीन किलो ओम, किलो मान लीजिए हज़ार लगा दीजिए, मेगा में हज़ार का गुणा और कर दीजिए, दस घाते छः मैंने कल आपको बताया क्लास में मेगा ओम तक। और जो है अगर लाल पीला हरा है तो इसका मान बता दीजिए। तो इस तरह से प्रतिरोध के आप स्क्रीनशॉट लेके आप चाहें तो इसमें इस छोटे छोटे सवाल हैं, ये एक नंबर के दो आपको दो नंबर में, और दो नंबर में ये सवाल आपको एक निश्चित मिलेगा, जैसे कि दो प्रतिरोध सीरीज में लगा दिया तो इनको आर प्लस are one से जोड़ दीजिए, एक प्रतिरोध बन गया, ये इसके पैरेलल हो गया, दूसरा वाला बारह ओम, तो यहाँ पैरेलल वाला सूत्र लगा के इनको फिर एक रेजिस्टेंस बना दीजिए, फिर ये रेजिस्टेंस इसके सीरीज हो गया। देखिए सवाल आसानी से आँख से दिखाई दे रहा है, तो आँख से सीरीज अगर ये हो गया तो इसको आप सीरीज में जोड़ दीजिए, और फिर उसके बाद ये सीरीज में अगर इसके आ गया तो फिर ये इसके सीरीज में आ जाएगा, सीरीज में जोड़ दीजिए। इस तरह से आपको एक छोटे-छोटे सवाल रेजिस्टेंस के ज़रूर रहेंगे। और छोटे सवाल जैसे ये भी हो सकते हैं कि दोनों पैरेलल है तो पैरेलल लगा के सूत्र one upon R equal to one upon R one plus one upon R two करके आप आर का मान निकालिए और फिर वो इसके सीरीज में हो जाएगा, उसको R equal to R one plus R two करके इसका मान निकाल लीजिए। तो इस तरह के सवाल आपको इलेक्ट्रॉनिक्स एंड फिजिक्स दोनों में अनिवार्य हैं और ये आने ही आने हैं। और क्योंकि छोटे-छोटे सवाल हैं और इस बार कुछ पेपर का रूप बदला ज़रूर रहेगा, इसके लिए आप लोग अलर्ट रहिए। और अच्छा रहेगा कि थोड़े टिक तीस परसेंट तक तो आपको बहुत ही बहुविकल्पी टाइप रहेंगे क्वेश्चन, एक नंबर के और दो नंबर के, और उसके बाद आपको तीन नंबर, चार नंबर थोड़ा सा विस्तार सविस्तार हो जाएगा तो एक पेज, दो पेज, तीन पेज यही होगा ज़्यादा से ज़्यादा। और पैटर्न वही कि आपका साठ नंबर का पेपर इलेक्ट्रॉनिक्स का है ये। थर्ड पेपर में आपको ये पड़ेगा इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए और फिजिक्स के छात्रों के लिए प्रतिरोध का जो है, आप लोग पढ़ते ही हैं, कूलाम का नियम मैंने कल बताया है V equal to I R. तो इसको भी आप लोग कक्षा बारह के छात्र समझ लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये फिजिक्स का टॉपिक है पूरा, प्रतिरोध क्या है, कैसे है, कितने प्रकार का होता है, थोड़ा डीपली जान जाएंगे। कल आप लोगों ने हाथ में लेके देखा है और कई प्रकार के होते हैं, वो मैं आपको परिपथ में आज दिखाऊंगा। खैर आज तो हमारा आपका टॉपिक इस हफ्ते में एन पी एन और पी एन पी ट्रांजिस्टर का है, तो मैं ट्रांजिस्टर को लूँगा और इसके अंदर अर्धचालक का वीडियो भी मैं आपको पेज में डाल दूंगा कि ताकि आपकी मेमोरी में रहे और मेरी मेमोरी में भी रहे। इस बार थोड़ा सा अलग ढंग से 2018 से हम लोग पढ़ रहे हैं और मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग थोड़ा सा आ, मेरे टॉपिक लक्स को, लक्स तो आप लोग जानते ही हैं, मैं आपको क्लास में बताता हूं, तो लक्स को थोड़ा सा हाईलाइट करेंगे और थोड़ा सब्सक्राइब लाइक भी कराएंगे तो आ, मुझे लगेगा कि सही आप लोग फिजिक्स की तरफ बढ़ रहे हैं। थोड़ा डीप पढ़िए, मैं तैयार हूँ, कमेंट्स दीजिए, मैं कॉलेज तक आपके आने के लिए तैयार हूँ, मुझे कोई पैसा नहीं चाहिए, आप लोगों का सिर्फ प्यार चाहिए और आपका ये डिवोशन की नहीं फिजिक्स में हम डीप तक पढ़ सकते हैं। मेनी मेनी thanks. आपका शिक्षक Deepak Singh R H A.